हालो फ्रेंज, स्वागत आप सभी का आपके अपने फेवरेट यूटूब चेनल वेदांसी टेक्निकल क्लासेज में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को बताने वाला हूँ एक बहुत ही जबर्दा सक्सिस फोर्मूला, सफलता का सुत्तर तो आप लोग जो है इस वीडियो को अंतक जरू देखना और ये 100% मेरा दावा है दोस्तों कि यदि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखोगे इस सुत्तर को हमेशा जीवन में साथ लेके चलोगे तो ना सिरफ पढ़ाई में, ना सिरफ एज्यूकेशन में बलकि इसके अलावा आप कोई सा भी बिजनेस करोगे, कुछ भी काम करोगे तो हर जीवन का हर छेतर है वहाँ पर यह सक्सेज को रुला आपको बहुत ही ज्यादा हैल्प परदान करेगा, बहुत ज्यादा सहीवर परदान करेगा आपको बहुत ज्यादा मोटिवेशन देगा और आप लोगों को जो है हमेशा आगे बढ़ने की प्रेढना देता रहेगा अते दोस्तों आप लोग जो है किस वीडियो को जो है बिल्कुल भी किप मत करना इसे अंतक जरूर देखना तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से ये निविदन करना चाहूँगा कि आप लोग जो नए हैं हमारी YouTube चैनल पर वो प्लीज इस YouTube चैनल को सबस्क्राइब करें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स वगेरा को भी कहें वो भी इस YouTube चैनल को जो है सब्सक्राइब करें ताकि जो है सभी स्टुडेंस के पास हमारा जो नौलेज है वो सभी के पास पौंच सकें तो दोस्तो इस्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सफलता का सुत्तर तो दोस्तो जैसा कि आप लोगों ने उर्जा संरक्षन के सिदांत के बारे में सुनाओगा एनर्जी कंजर्वेशन लो उर्जा संरक्षन का सिदांत एनर्जी कंजर्वेशन लो अपन को क्या कहता है कि उर्जा जो है उसको ना तो अपन उत्वन कर सकते हैं और ना ही उर्जा को अपन जो है नश्ट कर सकते हैं, उर्जा को केवल हम लोग जो है एक रूप से दूसरे रूप में कनवर्ट कर सकते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में उर्जा को रूपांत्रित कर सकते हैं, अतेर रोज तो इस सिद्दांत से, इस उर्जा सर्नक्षन क सिद्धान से हमें ये बात समझ में आती है कि उर्जा को कभी भी नश्ट नहीं किया जा सकता उर्जा को हमेशा अपन जो है दूसरे रूप में ही रुपांत्रित कर सकते हैं उसे नश्ट नहीं कर सकते आते दोस्तों इसका अपनी सफलता के से जो है ये तात्प्रे है सफलता स जो है इसका ये तालुख है कि यदि हम अपने जीवन में कुछ भी प्रियास करते हैं तो वो नस्ट नहीं हो सकते कोई भी यदि अपना जो प्रियास किया जाता है वो प्रियास का भी भी जीवन में नस्ट नहीं होगा वो 100% ये गारांटी है ये प्रकरती का सिद्धान्त है कि वो एक रूप से दूसरे रूप में 100% कनवर्ट होगा और दोस्तो यदि हम किसी सक्सिज के लिए कोई प्रियास कर रहे हैं तो हमेशा वो जो प्रियास से अपना वो सक्सिज में ही कनवर्ट होगा दोस्तो आप लोगों नहीं देखा होगा ये पर्सनली एक्स्प्रियास भी किया होगा कि यदि हम सही एक अच्छा प्रियास करते हैं तो हमें रेस्पोंस भी अच्छा मिलता है और यदि हम गलत प्रियास करते हैं तो हमें जो रेस्पोंस है वो भी क्या मिलता है गलत मिलता है लेकिन response 100% में होता है और यदि हम कुछ भी नहीं करते तो automatically हम बेठे रहते हैं चुपचाप अपने हाथ में कुछ नहीं होता ना हम घर के रहते हैं ना घाट के रहते हैं तो दोस्तों आप लोग इस चीज को समझो इस चीज को गाट वांद लो कि यदि आज हम कुछ परियास करेंगे तो 100% जो है वो परियास किसी अधर चीज में किसी अधर चीज में जो है 100% रुपांत्रित होगा ही होगा जिस परकार से उर्जा को हम नश्ट नहीं कर सकते उर्जा को दूसरे रूप में रुपांत्रित कर सकते हैं ठीक उसी परकार चीज में परियास है वो भी 100% किसी दूसरे रूप में दूसरा रूप सामानेत जैसे success हो गया यदि हम कम परियास करेंगे तो कम सफलता मिलेगी और यदि हम ज़्यादा परियास करेंगे तो हमें ज़्यादा सफलता मिलेगी Less effort, less success, more effort, more success आते दोस्तों हमें अपने जीवन में निरंतर परियास करते रहना चाहिए आज यदि हम बीज बोईंगे ना दोस्तों तो कल जरूर फसल हमें प्राप्त होगी आते दोस्तों इस बात को याद रखो, बीज बोऊगे तभी फसल लोटके आएगी तभी अनाज मिलेगा, यदि बीज बोऊगे नहीं तो अपन को कुछ नहीं मिलने फाला आते दोस्तों be motivated, आप लोग थोड़ा सा active हो और समझो, बहुत सारी बड़िया चीज़ी होती है, जिन चीज़ों को समझने की जरूरत है जिन चीज़ों को अच्छे से utilize करने की जरूरत है तो आप लोग जो है, निरंतर परियास करते रहो, माइन में रखो, परियास करेंगे तो ही हमें जो है, success प्राप्त होगी तो दोस्तों ये तो हो गया उर्जासन रक्षन का सितान्त साथ ही साथ आप लोग इस चीज़ को भी समझो कि Newton की गती का तीसरा नियम हमें क्या बताता है कि हर किरिया की बराबर और विप्रीत परती करिया होती है Newton की गती का तीसरा नियम हमें क्या बताता है कि हर किरिया की बराबर और विप्रीत परती करिया होती है जिस प्रकार दोस्तों येदि हम दिवार के धक्षा मारते हैं तो दिवार भी जो है बराबर हमें वापस फिर से रिटर्ण में धक्षा मारती है तो ठीक इसी प्रकार दोस्तों, यदि हम अपने जीवन में कुछ भी action लेते हैं, कुछ भी अपन किरिया करते हैं, कुछ भी अपन काम करते हैं, तो जरूर हमें return में कुछ ना कुछ मिलेगा, वापस जो है return में कुछ ना कुछ 100% मिलेगा, किसी चीज़ में दोस्तों, आप इ से मालो पेट्रोल होगा, इंदन होगा, फ्यूल होगा, तो इंजन चलेगा, अगर फ्यूल होगा नहीं तो इंजन ओपरेट नहीं होगा, अते दोस्तों ठीक इसी परकार, यदि कुछ इंपुट जो है अपन सफलता के लिए, सफलता के लिए यदि अपन कुछ इंपुट डा कि प्रियास करने के कुछ ना कुछ एफर्स करने के ताकि आप लोगों को उठ्जा समरक्षण के सिद्धांस से ले लो या फिर नूटन की गति के तीसरे नियम से ले लो आप लोगों को 100% जो है उसके बदले में कुछ ना कुछ मिलेगा ही मिलेगा दोस्तों इसलिए तो बोलते हैं भविश्य क्या है भविश्य कुछ नहीं है आज वर्तमान समय में जो अपन एक्षन करेंगे जो अपन काम करेंगे उसका परिनाह ही क्या होगा अपना भविश्य होगा अते दोस्तों आप लोग इस इस को समझो कि अपना भविश्य जो है अपना जो केरियर है अपनी जो सफलता है उसको यदि अपन को अच्छे से प्राफ्त करना है तो हमें वर्तमान समय का जो भी समय है प्रियास करते रहू और रुको मत प्रियास करते ही रहू लगातार करते रहू दोस्तों यदि आप लोग जिसे रेस है जीवन क्या है एक रेस है आप लोगों को बहुत तेज दोड लगानी चाहिए यदि आप लोग तेज दोड नहीं लगा सकते तो आप लोगों को थोड़ा धीरे दोड़ना चाहिए यदि आप लोग धीरे नहीं दोड़ सकते तो आप लोगों को तेज तेज चलना चाहिए और यदि आप लोगों को धीरे धीरे चलना चाहिए और यदि आप लोग धीरे धीरे नहीं चल सकते तो आपको रेंग रेंग कर चलना चाहिए लेकिन जीवन में कभी भी आपको रुकना नहीं चाहिए दोस्तों हमें जो है जीवन में कभी भी रुकना नहीं चाहिए क्योंकि दोस्तों कहते हैं ना कि बहता हुआ पानी तो बिलकुल निर्मल रहता है स्वच रहता है सुध रहता है और रुखे हुए पानी में अक्सर कीडे बढ़ जाते हैं तो दोस्तो इसी परकार यदि अपन भी रुख जाएंगे ना दोस्तो तो अपने जीवन में भी उतनी ज़्यादा सफलता हमें हासिल नहीं होगी हम चलते रहेंगे निरंतर अभ्यास क सकते रहेंगे तो हमें जो है सखसे कुछना कुछ तो मिलेगी ही मिलेगी दोस्तो यहीं तो ऐता है अपने इलेक्ट्री सिंथ्योरी के अतरब आपनों देखते हुँं स्तिर रहें तो व्य़ं वित्शतर उत्पन करता है और बहुत ही सिमित कार्यों में उप्यूग cadre सरत्ष वो ही आवेस येदी गति करने लग जाएं तो वो विविन परकार के खतरनाग परभाव जो है वो उत्पन करने लगता है जैसे विदुधारा का चुम्ब के परभाव हो गया विदुधारा का परकार से परभाव हो गया विदुधारा का रासाइनी परभाव हो गया इलेक्ट्रों से बहुती जवर्दस बहुती खतरनात प्रभा उत्पन करने लगते हैं तो ठीक इसी परकार दोस्तों यह थी हम भी अपने जीवन में गती करने लग जाएं तो हमें भी जो है, हम भी जो है, अपने जीवन में बहुती जवर्दस प्रभा उत्पन कर सकते हैं, बहुती बड़ी-बड़ी सफलताई जो है, हासिल कर सकते हैं, तो ठीक है दोस्तू, आज की वीडियो में इतना ही, आप लोग कमेंट वक्स में प्लीज कमेंट करके जरूर बताना कि आज की वीडियो है, आप लोगों को कैसा लगा, ताकि हम लोग इसी प्रकार से और मोटिवेशनल वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आएं, साथी साथ जो है, मैं सभी स्टूडेंस को, आईटियाए वाले स्पेसली आईटियाए वाले टेक्निकल स्टूडेंस को जो है, ये बताना चाहूंगा कि हमारे इस यूटूब चैनल के माद्यम से, आप लोगों को गौर्नमेंट जोब की तियारी करवाई जाती है, साथी साथ ये आप लोगों को प्राइवेट जोब भी चाहिए, तो आप लोग हमारे यूटूब चैनल से जुड़ें, आप जो है, समय समय पर अवेर किया जाएगा, और साथी साथ जो है, आप लोगों को पर्सनलिक्टी डवलप्मेंट या फिर जो है, आपका व्यक्तित्व जो है, उसके बारे में भी बहुत सारी अच्छी अच्छी बाते जो है, हमारे इस यूटूब चैनल के माद्यम से सीखने को मिलेगी, तो ठीक है दोस्तो, उर्जा संदक्षन के सिद्दान्त को हमेशा माइन में रखना, उर्जा को कभी भी अपन नश्ट नहीं कर सकते, एक रूप से दूसरी रूप में रुपांतित कर सकते हैं, अतर अपन प्रियास करेंगे, तो पक्का आपन को कुछ ना कुछ दूसरी चीज मिलेगी ही मिलेगी, तो ठीक है दोस्तो, आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे, आपसे एकले वीडियो में तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद